वो आज का जो टॉपिक है वो है Resource Pool Resource Pool को configure करने के लिए सबसे प्रास तरीका यह है कि आपके पास एक Cluster अपिलेबल होना चाहिए या तो Single ESX पे configure होगा या Cluster में implement होगा Cluster के अंदर भी आपके पास होना चाहिए DRS Service तभी अप्टिवेट होगा तो उपर दिख रहो हुँ है रिसोर्स पूल डिसेबल आ अगा है, तो इसके लिए सेटरेक्स पर राइट खिलिक करके अड़ेट सब्सक्राइब करें जाएंगे, और दीयरे सब्सक्राइब करें, और इसको उप्लिक करके महारा जाएगे, तो जैसे अब एक्टिवेट करोग आप रिसोर्श मोल अंतिविasına' हम सभ जब से पहले प्र में शर्णल का नाम डेवाइड करेंगे हम दो तरह की कातगरी मनैंगे लो कैटगरी और आई कातगरी कटेगरी के सुर्स fizyunk हट जाएिए है हई कटेगरी के सुर्सी दीओ तो जागर रहे हैं तो कैसे करेंगे तो मैं आपको दिखाने जाओगे तो मैं इसको डिफाइब दरने जाओगे लो काट इसका शेरिंग प्रोसेस शेरिंग का मतलब है कितना परसेंटेज ओफ सीप्यू रखना चाहते हुए अपने इस इंवार्मेंट के लिए तो मैंने कर दिया इसको लो लो में सीप्यू मिलेगा 2000 GHz 2000 MHz 1000 24 और क्या इसमें रखना चाहते है रजर्वेशन का मतलब ही होता है minimum capacity at least minimum इतना space हमने इसकी reservation zero रखी है हमें reservation नहीं देना हमें डिसाइड कर सेते हैं किस वेंपो कितने reservation रखी है तो हमने इसको zero रखी है फिर उसके बाद expandable reservation है बाद expandable कहां तक कर सकते हो वो हम define करेंगे 3000 कितना define करेंगे? 3000 तो मैं इसको unlimited को uncheck करूंगा तभी ये condition highlight होगे यहां के click करा तो मैं इसको 3000 तक रखी होगे जाद आब तम होगा विभात है 3000 कर देगा 3000 कर देगा इससे जा लगी जाद आएगा बलब 2000 से शुरूगो और 3000 तक जाएगा चेके लिए और अगर ने इसको unlimited कर दूंगा तो जितनी भी capacity होगी वो सारे के सारी इसको पूरी मिल गएग तो मैं इसको 3000 देना चाहँ अब इससीपी को बता रहा सेम कंसर्फ मैमरी का भी असी चलेगा अब अब सीपी को समझ के चले तो इससे सारी कमी समझ आएगा इसको ओके पे अबने क्लिक करा तो हमने कंडिशन बनाएं किसके नमसे लो कैट के नमसे अब एक पर काटेगरी बनाएंगे हाई काटेगरी ठीके ना अब उस पर इहां पर इहां रिसोर्स पूल पर क्लिक करेंगे और यहां पर रिखेंगे हाई हाई में 8000 तक जा रहा है तो मैं इसको कस्टम डिपाइन कर देता हूं कि इसको नहीं तक बाइन की शेरिंग वाल्याव इसको 8000 है और मैक्सिम कितनी जायेगा हम इसको देटी है इसको उन्हाद कर देते हैं कस्टम में 4000 से 5000 आई दिपाइगा यह तो इतनी शेर हमें इसको डिपाइन कर आए आई हुम है प्रस्कों मोटी पी क्लिक करें तो दो क्यादेगरी में लेंगे सबसे पहले में अपनी इन डियम्स को उठाकर यहां पर ड्राइब करके लो क्यादेगरी में लेंगे कि बीच प्रतिकेशिब्स लाड़ कि यक्यूना झाल को अप्रिक्त टार्बीक करें तो अप्रिक्टस था कि था कटिछिन करनाँ निख में छोगा है तो कि फेट जा बीचे में अटमैटिक पूछेंगें कि वीच टाल देखाने कि एक पुछेंगें तो DRS Services के अंदर शुड भी फूली ऑटमाटिक है ठीक है रिखने है अब विंडो एक्सपी वीम पर पावर आन करेंगे इसको सर्वेस स्टार्ट करेंगे इस मशीन को भी पावर आन करेंगे इसको भी स्टार्ट करेंगे जो जो रिजर्वेशन जीरो जीरो दिखा रहा है लिमिट में अनलिमिट शो कर रहा है शेर में थाउजन थाउजन शेर में शेर करेंगे क्योंकि मैंने इसको डिफाइन किया था तो यह काम करेंगे मैमोरी वाले ब्लॉक को छोड़ दो सिर्फ सीपी वाले को लिखेंगे कंफिगरेशन रजरवेशन अपने जीरो रखे थी रजरवेशन टाइप एक्सपेंडेबल तो है बट रजरवेशन 0 MHz है और अविलेबल रजरवेशन कितनी है 3000 MHz क्योंकि मैक्सिम 3,000 है 2-3,000 है तो ज़र देखते हैं मशीन को चलाते हैं कितना CPU कंजूम कर रहा है इसके लिए क्लिक करेंगे और यहां पे हम उतना प्रोवेशन स्फेस पोस्टेड पोस्ट CPU अभी 00 MHz है जैसे इसको हम चेक करेंगे तो यह प्रोसेस बड़ेगा तो यह तो पोस्ट मैमरी और गैस्ट मैमरी की बात कर रहा है हमें CPU चेक रहा है तो टाइम लेगा इस में आपको वीत चीसाँ जड़ाएगे इसको करने से पहले मैं जड़ा अपना alarm भी Disable कर देणा हो तो takip इस पे alarum accident लेगना हो तो अलारम पे जाने के बाद Disable alarm actions अपनेस अलारम पे जाएंगे और Disable alarm actions करेंगे अब इसके बाद हमें के करके process करेंगे शुक्त तो इसका CPU पर्सेंटेज है वो 0% दिखा रहा है CPU भी इसके राइट क्लेक करता ही हैं इसको open with command form करेंगे तो यह जैसी हमें बड़ाया तो CPU 100% पहुंच किया शुक्त तो इसको भी हम minimize करेंगे वर्चल मशीन की performance कितनी slow हो जाएगी मैं को यह लिखाना चाहता हूँ इक इसमें category जो define की थी उस condition में सेकेंड लियम पे भी हाँ पर right click करकेंगे और इसको भी यहाँ पर open console करने के बाद इसका भी CPU increase करेंगे बड़ CPU increase करने की जो script हो इसमें copy नहीं है तो मुझे यहाँ से copy करने पड़ी है रखेंगे जाओ कि तरह स्वाइश 90.61.40 वेट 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 वाइस सो CPU busy तो देखिए इसका भी CPU busy बढ़ना शुरू हो के 100% यह सारी मशिने लो काटेगरी में जाकर देखो अब इसका वो CPU का परसंटेज है तो देखो बढ़ता जाएगा 33 वेट वेट करना होगा देखो 11735 पहुंच 11735 पहुंच गया तो यह ओर हाइक जाएगा यह ओर हाइक जाएगा तो यह प्रोट अब आप पूट देखा कि इसका हो CPU 1480 14950 तक जा रहा है क्योंकि 1495 इसलिए जा रहा है क्योंकि इन मशिन की जो रिक्वार्मेंट है इतनी जादा CPU की रिक्वार्मन बढ़ती जा रही है हमने रिसोर्स पूर के अंदर काटागराइज किया हुआ था कि इसको जो मिलेगा जो मैक्सिम कैपस्टी मिल सकती है वो 3000 मेगा हर्ट ही मिल सकती है उससे जादा नहीं मिल सकती है अगर हम इसको लोग कडिगरी पर राइट प्लिक करके इसकी अड़ेट साटिंग्स में देखें तो यह हम लोगों ने 3000 मेगा है जो कि हम पर पूर नजर आएगा तो यहां पर आप यह रिफ्रेश करेंगे तो यह हमें नजर आएगा तो मैं यहां पर डिफाइन कर सकता हूँ तो यहां तो हम यहां पर क्लिक करने भी भी आ जाता है यह क्लिक करने पर जा रहा है तो यहां तो राइट क्लिक करके यहां से भी कर सकते हो अड़ेट सेंटिंग्स रिसोर्सिस रिसोर्सिस में देखेंगे तो सीप्यू जो 0, 0 देख रहे हैं, इसको मैं कितना define करना जाता हूँ, या तो यहां से भी define कर सकता हूँ, custom बेजा कर, 1000 की जंग है, 2000, ठीक है, या 2 जा define करूँ, या फिर इसको normal रखकर, इसका clock rate 2000, मेगाट करूँ, इसको जसी मैं ok करूँगा, मैं कोई भी option भी उप्षिन कर सकते हूँ, insufficient to satisfy configure failover level हो HA, तो हमला, हास को support नहीं करना के रहा हूँ, क्योंकि हास के condition हो गई न, क्योंकि यह unbalance कर देगा, तो अगर मैं हास सर्विस को disable कर दूँ, तो बेर के मोली, हास को disable होने लगया है क्योंकि वो, फिर र्राइट क्लिक कर देंस पे, add it settings, resources, 2000, ok, मैं को मैं ले लिए इसमे, concept लिए, क्योंकि अगर देखें हैं, तो यहां पे 1000 share की बजा आए, और इसको 2000, विए वर्स्ट केस, अलोकेशन 15-1500 अनको दिया, तो डिफाइन की क्योंकि ती है अजर साथा देनी सत्ते हैं, अब यह 2000 आ रहागी तो 2000 reservation इसको मिल गई है, 2000 reservation मिल गई है, तो यह 2000 तक चला जाएगा, तो यह वला 1000 पे आजाएगा, तो Windows XP VM की परफॉर्मस बहुत जादा स्लो हो जाएगी, तो इस category के अंदर भी हमें कंडिशन लगा दी पर्टिबर VM पे, की 3000 का ब्लॉक था, उसमें से हमने एक VM को 2000 MHz रिजर्व कर लिए, 1000 MHz अगर हम पे एक और मशीन होती ही, तो वो दोनों भीचारी 500-500 MHz ही यूज कर पाती है, ठीक है ना, तो उस कंडिशन में वीम स्टक भी हो सकती है, और बंद भी हो सकती है, बट आपका जो अदर जो वीम से उस पे इंट नहीं होगा, क्योंकि यह अपने एक ही आपको थोड़े दिर में ग्राफ दिखाई देंगा कि इसको अठारा सो एक मिल गई है, तो इसको बढ़ रही है, क्योंकि इसको बढ़ रही है, क्योंकि इसको मिने 2,000 MHz चुड़ हो गई है, अब यह कुछ दिर्वात देखेंगे तो यह 1000 तक आ चुके होगी, बट इस मश करो, और आपकी विंडोऑ एक्स्पी विंवन हाने न, यह निया है, यह देखेंगे, यह दो थीन MHz मिलि सेकंड्स में ट्राफिक चल रहा है, इतना यह अधिना भरक्रफोर्मस्याय देखा इसका, इसका बढ़ एक्स तो, इसका बढ़ विंडोऑ बिन को शोल करो, आपकी यह तो था हमारा लो काटगरी का, अगर इन मशीनों को मैं यहां से ट्राइब करके, हाई काटगरी में ले जाता हूँ, इसको उठाकर हाई काटगरी प्रेजाता हूँ, अब इनकी परफॉर्मस्स देखो, क्या दिखा है, कुछ दिर विट करना होगा, उसके बाद ही हमें पर 997 पर 997 पर 997 पर कुछ दिर के बाद अपने यह रिफ्रेश ओकर 8000 तक की लिमिटें की तो अपने पी रिक्रॉस हो जाए कि मैं दोबर राइट प्रेक करना हूँ, वानी काटगरी पे 5000, 2000 से रिजर्वेशन दे रहे हैं, 2000 मिलेगी मिलेगी, जाए जो मर्जी होगा, अब मैक्सम कहां तक जा सकते 5000 पर अब ही 5000 पर मशीनों का पर्फॉर्मस देखना बहुत अच्छा है, हमें रिकॉर्डिंग को प्रोस करना होगा तब तक ही प्रोसेसिंग तो हमने अब इसको देखा तो इसकी प्रोसेसिंग जो CPU कॉस्शन ने बढ़ गया तने अपी जाकि ह रिफ्रेश करते हैं तो यह और जतना मिश को चाहिए होगा उतना काम करेगा तो पहले बंडू XPVM पे चाक करते हैं रैट्क्लिक करने के फुला 1-1 session यह तो इसमें विंडू XPVM पे जाते हैं और यहां पे बन-1 MS अगर यहां पे भी जाते हैं और इस पे भी इसका उपन करते हैं यहां पे भी कितना शोगर रहा है बनबन MS दिखा है तो इसका मुने दोनों की रिक्वार्मेंट फुल फ्लैश मैच कर रही है अगर अगर आप चाहते हो कि इसके डिमांड और जादा बड़े इन फ्यूचर में और डिमांड बड़े 5,000 से बहुत जानी पाएगा जैसे कि आपने देखा है तो इसमें अगर इसके लिमिट को और एक्स्पेंड कर सकते हैं और यह फिर अगर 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 है कि सरी तो जंगर नहीं जाते हो तो सकी माक्सिम जो लिमिट है वो 5,000ink तक ही होगी ओनि दिखाता हो है टो 5,000 से जादा देसकते एंगर तो जितनी आपने लिमिट डिफाइन कियोगी, उतना ही हम कर सकते हैं, उसे ज्यादा नहीं कर सकते हैं, तो यह था आपका रिसूर्स वोग जो हम लोगो ने चोला से प्राक्टिकल इंप्लिमेंट करके दिए हैं कि एक खव्याद प्राक्ट झांदे एक भाइना खव्याद प्राक्रणा रिंप्लिमें लिए दिए हैं.